कांची में कामाक्षी, Madurai में मीनाक्षी, दक्षिणे कन्याकुमारी मामा शक्ति रूपेण भगवती नमो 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 नमो। Hello guys, welcome back, मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम Minakshi mandir आए हैं। ये Tamilnadu की Madurai में स्थित है। इधर का जो नियरेस्ट railway station है वो Madurai है। Madurai से बस से एक किलोमीटर दूरी पर ये मंदिर स्थित है। अगर आप बस से आते हैं तो भी बस स्टैंड से एक किलोमीटर आपको लगेगा। अगर आप rameswaram से आ रहे हैं तो अगर आप एसी बस में आएंगे तो आप दो सौ टिकट लगेगा, आपको आ सकते हैं आराम से। आके आप M G R bus stand से उतर के उधर से डेढ़ सौ या दो सौ रुपये लगेगा, आप वो ऑटो करके आ सकते हैं मंदिर तक। नहीं तो अगर आप अगर आप आते हैं rameswaram से टैक्सी करके तो आपको तीन हज़ार से चार हज़ार लगेगा, आप आराम से इधर आ सकते हैं। इधर मंदिर का जो खुलने का टाइम है वो सुबह पाँच बजे से बारह और फिर चार से रात नौ तक उधर खुला रहता है। ये मंदिर जो है वो पैंतालीस एकड़ ज़मीन में बना हुआ है। ये मंदिर के पास कोई गाड़ी पार्किंग का फैसिलिटी नहीं है, इसके लिए आपको डेढ़ किलोमीटर दूरी पर जाना पड़ेगा। उधर एक होटल है, Tamilnadu होटल, उधर आपको गाड़ी पार्किंग का फैसिलिटी अवेलेबल है, आप उधर रख सकते हैं गाड़ी। इधर आपको नॉन एसी रूम हज़ार में और एसी रूम बारह सौ में आपको आराम से मिल जाएगा। इधर अच्छे अच्छे होटल भी है खाना खाने के लिए। ये जो मंदिर है ये बगई की नदी के तट पर है। ये इधर माता पार्वती को मीनाक्षी के रूप में पूजा जाता है। इधर भगवान शिव को सुंदरेश्वर के रूप में पूजा जाता है। माना माता जो मीनाक्षी थे उनका आंखें मीन जैसा थे, मछली जैसा थे, इसलिए उनका नाम मीनाक्षी रखा गया था। इधर नवरात्रि और महाशिवरात्रि महा धूमधाम से मनाया जाता है। अगर इधर का आजू बाजू आप एरिया घूमने के लिए आप चाहते हैं तो अगर आप अठारह सौ से दो हज़ार तक बुकिंग करेंगे गाड़ी तो आपको वो सारी जगह घुमा कर दिखा देंगे। इधर महाराजा पैलेस भी है और अलगर कोविल मंदिर है जो माता मीनाक्षी का भाई है, वो भगवान विष्णु को समर्पित है वो मंदिर। सुब्रमण्य मंदिर भी है, गांधी म्यूजियम है और मरिया अम्मा मंदिर है जिधर भगवान शिव पार्वती का विवाह हुआ था। ये मंदिर ग्यारहवीं शताब्दी में पांड्य राजा के द्वारा बनाया गया था। तेरहवीं शताब्दी में यानी कि तेरह सौ दस में मुस्लिम राजा मलिक गफूर के द्वारा फुल ध्वंस कर ध्वस्त कर दिया गया था। उसके बाद राजा आर्यन मुदलियर ने पुनर्निर्माण के लिए कार्यभार संभाला थे। सोलह सौ तेईस से लेकर सोलह सौ पचपन तक ये जो मंदिर, अभी का जो मंदिर दिख रहा है वो नायक साम्राज्य के द्वारा बनाया गया है।
इधर मंदिर की दीवार में माता पार्वती और शिव का जो विवाह विवाह का सारे कार्य और उनका जीवनी सब कुछ hindi, इंग्लिश और तमिल में लिखा हुआ है। इधर भगवान शिव ने उनका नटराज नृत्य करते हुए उनका दाएं पैर उठाया है। बाकी चार मंदिर में उनका बाएं पैर उठाया है। वो भी एक रीजन है। कहते हैं कि राजा राजशेखर पांडे ने उनको अनुरोध किए थे उनका मुद्रा चेंज करने के लिए, क्योंकि उनका व्यक्तिगत अनुभव यही था कि एक पैर उठा कर रखने से उनका कार्य जो बॉडी का जो भार है वो ज़्यादा हो जाएगा। उनके अनुरोध रक्षा करके इधर भगवान शिव ने उनका दाएं पैर उठाए थे। इधर आप फ्री दर्शन भी कर सकते हैं, नहीं तो पचास सौ रुपये दे के टिकट करके आप जल्दी भी दर्शन करके आ सकते हैं। इधर मोबाइल अलाउ नहीं है, आप बाहर पंद्रह रुपये दे के आप काउंटर में जमा करके जा सकते हैं। लगेज वगैरह रखने के लिए भी फैसिलिटी अवेलेबल है। इधर भगवान शिव के जो एक हज़ार मंडपम में उधर भगवान शिव का नटराज नृत्य का दर्शाया गया है। इधर शास्त्र मंडप से बाहर जब आप आएंगे पश्चिम की ओर संगीत का स्तंभ आपको दिखेगा। इधर हर स्तंभ में आपको अलग अलग सुर निकलेगा। इधर भगवान गणेश का एक बहुत बड़ा मूर्ति है। इधर एक सोने का स्तंभ ध्वज भी है जिसका बत्तीस गण में बनाया गया है, जिसको ह्यूमन स्पाइनल कॉर्ड का प्रतीक माना जाता है। कहते हैं कि पहले इधर एक कदम वन था और उसके नीचे भगवान शिवलिंग था। जब पांडव राजा मलिध्वज को मालूम पड़ा तो वो जल्दी इधर से आ गए और इधर आके भगवान को पूजा किए और इधर उनका नगर बसाने का संकल्प लिया। उनका कोई संतान नहीं था, इसलिए उनका जो पत्नी कांचनमाला के साथ वो संतान प्राप्ति के लिए इधर तपस्या किए। कुछ काल के बाद भगवान शिव को भगवान शिव से उनको आश्वासना मिली कि उनका पास माता पार्वती जो है साक्षात मीनाक्षी के रूप में, कन्या के रूप में उनको प्राप्त होगी और भगवान सुंदरेश्वर से उनकी विवाह करेंगे। तब से हर साल अप्रैल में जो भगवान शिव पार्वती का जो विवाह है वो चितिराई फेस्टिवल के नाम से जाना जाता है। वो हर साल धूमधाम से मनाया जाता है। हर विश्व भर में, फुल विश्व भर में ये जो फेस्टिवल है फेमस है। इधर मंदिर में एंट्री करने से पहले इधर एक पुष्करिणी है, उसका नाम स्वर्ण कमल वाला पुष्करिणी है, सरोवर है। उधर पहले परिक्रमा करते हैं सब लोग। कहते हैं इधर जब भगवान इंद्र को ब्रह्महत्या का पाप लगा था वो इधर आके छुपे हुए थे। इधर टोटल बारह गोपुरम है, पांच प्रवेश द्वार है, पूर्व में दो है, पश्चिम में एक है, उत्तर एक है और दक्षिण में एक है। सबसे बड़ा जो गोपुरम है वो दक्षिण का है, वो एक सौ सत्तर फीट हाइट का है। इसके ऊपर पशु पक्षी देवता असुर सबका चित्र बनाया गया है।
बहुत बड़ा मंदिर है, पूरे विश्व में ये प्रसिद्ध है। अगर मेरी वीडियो अच्छे लगे Please Like And Subscribe कर दीजिएगा। रखती हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।